The ultimate india में आप सभी को Abhishek Sarkar का नमस्कार। तो Districts Of India में आज हम बात करेंगे Ladakh के एक डिस्ट्रिक्ट कारगिल के बारे में। कारगिल Ladakh के दो डिस्ट्रिक्टों में से एक डिस्ट्रिक्ट है। ये इंडिया के बिल्कुल नॉर्थ में पड़ता है और श्रीनगर से लगभग 200 किलोमीटर की दूरी पे है। कारगिल हमेशा से ही एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ट्रेड सेंटर रहा है। यहाँ से टी, वूल, कारपेट, सिल्क और प्रीशियस स्टोन्स एक्सपोर्ट होते हैं। कारगिल को फिर से अपनी खोई हुई पहचान 1974 में मिला, जब उसको Tourism के लिए खोल दिया गया। एडवेंचर स्पोर्ट्स के शौकीन लोग यहाँ पे एडवेंचर स्पोर्ट्स करने आते थे और बहुत सारा टूरिस्ट अट्रैक्शन भी था यहाँ पे। इसके बाद कारगिल लाइमलाइट में 1909 में आया, जब इंडिया और पाकिस्तान के बीच जंग छिड़ी। कारगिल उसका मेन सेंटर था, मेन फोकस पॉइंट था। टाइगर हिल, तोलोलिंग, मुश्कू वैली और बटालिक, इन चार जगहों पे बहुत ज़्यादा फोकस था जो कि कारगिल में था। कारगिल ना ही सिर्फ अपने History और यूनिक लैंडस्केप के लिए जाना जाता है, बल्कि यहाँ पे कई सारे हेरिटेज साइट भी है, बुद्धा स्टैचूज़ भी है, फोर्ट एंड पैलेसेस भी है, एंशिएंट रॉक कार्विंग्स भी है, मॉस्क भी है, मोनास्ट्री भी है, पिलग्रिम प्लेसेस भी है, वॉर मेमोरियल भी है और भी कई सारी चीज़ें इस डिस्ट्रिक्ट में आपको मिल जाएगी। कारगिल कुल मिला के 12 नियाबत और 7 तहसीलों में बटा हुआ है। आइए जान लेते हैं कारगिल के कुछ डेमोग्राफिक्स। कारगिल लगभग 14,000 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और यहाँ पे एक सौ उनतीस विलेजेस है। 2011 के सेंसस के अनुसार यहाँ की पॉपुलेशन करीब करीब 1,40,000 है, जिसमें से 77% लोग यहाँ पे मुस्लिम हैं, 15% बुद्धिस्ट है और 7% हिंदू है। यहाँ के 70% लोग बाल्टी भाषा बोलते हैं और बाल्टी में भी पुर्गी डायलेक्ट सबसे इम्पॉर्टेंट है। अब बात करते हैं कारगिल के इतिहास के बारे में। 1822 में राजा गुलाब सिंह, जो कि डोगरा डायनेस्टी से थे, उनको जम्मू का राजा बना दिया गया सिख एम्परर रंजीत सिंह द्वारा। 1834 को राजा गुलाब सिंह ने अपने जनरल जोरावर सिंह को ये हुक्म दिया कि जम्मू और टिबेटियन बॉर्डर के बीच में जितने भी इलाके हैं वहाँ पे जाके कब्जा कर लो। जोरावर सिंह निकल गए अपनी फौज लेके। वहीं पे बीच में पड़ा प्यूरिग। कारगिल का पहले नाम हुआ करता था प्यूरिग। प्यूरिग के भोटिया लीडर को जोरावर सिंह ने आसानी से हरा दिया और वहाँ पे एक किला भी बना दिया। प्यूरिग के उसी फोर्ट को हेडक्वार्टर बना के जोरावर सिंह ने ऊपर की सारी जगहों पे हमला करना शुरू कर दिया। उनका मेन मकसद था लेह पे कब्जा करना। कुछ दिन बाद ही जोरावर सिंह ने लेह पे कब्जा भी कर लिया, पर जो प्यूरिग जो रेबेलियन थे वो लगातार हमला करते रहते थे और इससे पूरा जो एरिया था वो स्टेबल नहीं बन पा रहा था।
फिर जब पहला एंग्लो सिख वॉर हुआ तो ट्रीटी ऑफ अमृतसर के हिसाब से गुलाब सिंह को पूरे जम्मू और कश्मीर का महाराजा बना दिया गया, जिसके बाद पूरा जम्मू और कश्मीर गुलाब सिंह के अंडर तो आ ही गया, साथ ही साथ Ladakh और गिलगित बाल्टिस्तान भी गुलाब सिंह के अंडर आ गया। महाराजा गुलाब सिंह के अंडर ही Ladakh एक वजारत बना, यानी कि डिस्ट्रिक्ट बना, और उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर तीन तहसील हुआ करते थे, लेह, कारगिल और स्कार्दू। ऐसा माना जाता था जो Ladakh के वज़ीर हुआ करते थे वो कारगिल, लेह और स्कार्दू में चार-चार महीने रहा करते थे। भारत की आज़ादी के बाद यानी 1947 के बाद इंडिया और पाकिस्तान के बीच पहला युद्ध हुआ और गाज गिरी कारगिल पे ही। स्टार्टिंग में पाकिस्तान ने कारगिल का बहुत सारा हिस्सा कब्जा लिया, पर 1948 में इंडिया ने रिटेलिएट किया और कारगिल का जो खोया हुआ हिस्सा था वो वापस पा लिया। 1965 में भी पाकिस्तान की नज़र कारगिल में ही थी, पर इंडिया ने कारगिल नहीं खोया। 1999 में कारगिल बहुत फोकस में आया जब पाकिस्तान की आर्मी ने कारगिल और द्रास सेक्टर में खाली इंडियन पोस्ट पे कब्जा कर लिया। वहाँ पे जम के बैठ गए। indian army को जब पता लगा कि वहाँ पे ऐसी गतिविधियाँ चल रही है तो indian army ने जवाबी कार्रवाई की। बहुत लंबे समय तक चले युद्ध में आखिरकार भारत की जीत हुई और भारतीय सेना पाकिस्तानियों को कारगिल से भगाने में कामयाब हुई। 2019 में जम्मू कश्मीर और Ladakh अलग-अलग यूनियन टेरिटरी बन गए और जो कारगिल है वो Ladakh में चला गया और Ladakh के दो डिस्ट्रिक्टों में से एक डिस्ट्रिक्ट बन गया। दूसरा डिस्ट्रिक्ट है लेह। अब दोस्तों बात करते हैं अगर आप Kargil District में गए हैं तो आप कहाँ-कहाँ घूम सकते हैं। सबसे पहला टूरिस्ट डेस्टिनेशन है सुरू वैली। सुरू वैली में एक जगह है सनकू, जो कि kargil town से 40 किलोमीटर दूरी पे है। ये अपने शानदार लैंडस्केप के लिए जाना जाता है। बहुत ही बढ़िया ग्रीन लैंडस्केप है यहाँ पे और ये जगह अपने ट्रैकिंग के लिए जाना जाता है। अगर आप ट्रैकिंग के शौकीन हैं तो यहाँ पे ज़रूर आइए और यहाँ पे आके 3-4 दिन का ट्रैक कीजिए। कारगिल से 60 किलोमीटर दूरी पे एक गांव पड़ता है जिसका नाम है पुर्तिकचे गांव। वो एक एंशिएंट विलेज है। उससे ठीक 5 किलोमीटर दूरी पे ही दामसना पिकनिक स्पॉट भी पड़ता है। अगर दोस्तों आप mountaineering, rock climbing, river rafting और ट्रैकिंग के शौकीन हैं तो वहाँ से कारगिल से ठीक 70 किलोमीटर दूरी पे एक टाई सुरू और पनिखर नाम की जगह पड़ती है। इसके बाद आप द्रास वैली भी जा सकते हैं। 99 के kargil war के बाद कुछ नाम बहुत फेमस हुए जैसे कि तोलोलिंग, टाइगर हिल और मुश्को वैली। आप यहाँ भी जा सकते हैं। इसके बाद कुछ रिलीजियस साइट भी है जैसे कि द्रौपदी कुंड, भीमभाट और स्ताक्सबू द्रास। मेनली देखा जाए तो Kargil District में चार ऐसी जगह है जहाँ पे आपको सारे टूरिस्ट डेस्टिनेशन मिल जाएंगे। एक द्रास, सुरू वैली, शरगोले और ज़ंस्कार। इन चारों से बाहर आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इन चारों जगहों के अंदर ही आपको सारे टूरिस्ट डेस्टिनेशन और मेन जितने भी एडवेंचर स्पोर्ट्स है सब मिल जाएगा। अब बात करते हैं कारगिल पहुंचे कैसे। कारगिल में कोई ट्रेन नहीं जाती, यहाँ पे बाय रोड ही आपको जाना पड़ेगा। या तो आप श्रीनगर से बाय रोड जाइए, टैक्सी, बस या फिर अपनी गाड़ी लेके कारगिल तक, या फिर आप लेह पहुँचिए, लेह से कारगिल जाइए। मैं आपको बता दूं कि श्रीनगर से कारगिल का जो रास्ता है, जो हाईवे है, वो नवंबर से मई तक बंद रह सकता है स्नोफॉल के कारण। पर लेह से कारगिल तक जो रोड है या द्रास से कारगिल तक जो रोड है वो पूरे साल खुला रहता है। और लेह में एक डोमेस्टिक एयरपोर्ट भी है जहाँ पे दिल्ली, जम्मू और श्रीनगर से लगातार आपको फ़्लाइट्स मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगर आप बाय रोड आना चाहते हैं तो आप अप्रैल से लेके अगस्त या सितंबर तक आप श्रीनगर से कारगिल जा सकते हैं बाय रोड। अगर आपको ठंड में जाना है तो आप पहले लेह जाइए या द्रास सेक्टर जाइए, वहाँ से आप कारगिल जा सकते हैं। अगर आप बाय फ्लाइट जाना चाहते हैं तो आप लेह एयरपोर्ट पे उतर सकते हैं, वहाँ से आप कारगिल जा सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक दे रखे हैं, आप वहाँ से अपने होटल वगैरह बुक कर सकते हैं, ओयो वगैरह बुक कर सकते हैं कारगिल में, या फिर आप एडवेंचर स्पोर्ट्स या फिर घूमने फिरने का कुछ सामान खरीद सकते हैं अमेज़ॉन से उस लिंक के थ्रू। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद।